हेलो मेरे प्यारे साथियों, जय हिंद और गणतंत्र दिवस की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सबको पता है कि आज भारत देश हमारा गणतंत्र दिवस मना रहा है और ये जो गणतंत्र दिवस है 75 मतलब 75वां गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हमारे भारत देश में गणतंत्र दिवस कब अपनाया गया था। 26 जनवरी 1950 को, 26 जनवरी 1950 को। आपके जीएस का क्वेश्चन है ये, काहे का? आपके जीएस का क्वेश्चन है। तो भाई आज गणतंत्र दिवस का माहौल तो है ही भाई, हम लोग भी इंजॉय कर रहे हैं, आप भी इंजॉय ही कर रहे होंगे। मीन्स इस इंजॉय के साथ पढ़ाई भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, याद रखिएगा, क्योंकि हमारा एग्ज़ाम बहुत पास, बहुत पास में है। और मैं बता दूं इस गणतंत्र दिवस पे आपके लिए कुछ स्पेशल है, और वो स्पेशल क्या है कि जो भी फार्मूला होंगे मैं आज आपको पढ़ने का तरीका बताऊंगा कि हम किस तरीके से पढ़ते हैं और या हमारे टॉपर्स किस तरीके से पढ़ते हैं और आप किस तरीके से पढ़ते हैं, क्यों एग्जाम में फार्मूला याद नहीं आता आपको। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो ये आपका रिपब्लिक डे पे जो civil engineering का ऑल फार्मूला रिवीजन है, यहाँ पर मैं आपका एक एक चीज़ से लेकर चलूँगा, जैसे sum of strength of material. तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एक एक पॉइंट को किस तरीके से। याद रखिएगा यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब आप तो बहुत अच्छे से जानते ही होंगे, लेकिन कुछ मैं पढ़ने का तरीका आपको बताऊंगा। ये सारे फार्मूले आपने पढ़ रखा होगा, लेकिन एग्जाम के समय में भूल जाता है, भूलना भी नहीं चाहिए। जैसे कि म्यू इक्वल टू क्या होगा, लेटरल स्ट्रेन अपन लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। अब एग्जाम में कभी कभार क्या दे देता है आपको, लेटरल स्ट्रेन और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन दे देता है, और आपसे पूछ लेता है वो म्यू का वैल्यू पूछ लेता। और अगर म्यू की ही बात करता हूँ तो आपके कंक्रीट का कितना म्यू होता है ये भी आप बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। कंक्रीट का कितना म्यू होता है ये भी आप बता दीजिएगा। ठीक, इस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अब, अब जैसे कि इन जो रिलेशन तीनों लिखे हुए हैं, यहाँ पर ये जो दो रिलेशन लिखे हुए हैं ना, ये दोनों रिलेशन से क्वेश्चन पूछ लेता है। और कभी कभार यहाँ पर जैसे ई भी वैल्यू दे दिया आपको, ई की वैल्यू दे दिया, म्यू की वैल्यू दे दिया, जी पूछ लेगा आपको। या तो एग्जामिनर और भी काम कर लेता है, आपको जी और ई की वैल्यू दे देगा, म्यू की वैल्यू पूछ लेगा। या तो ये भी कर सकता है कि म्यू की वैल्यू जीरो दे देगा और आपसे बोलेगा ई और जी में क्या रिलेशन है, दोनों का रेशियो क्या है। इस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। ओके, जैसे के वाला भी आप फार्मूला जानते होंगे। और यहाँ पर जैसे इससे रिलेटेड, हाँ यहाँ पर एम इक्विवेलेंट और टी इक्विवेलेंट, इससे भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे कि एम इक्विवेलेंट में क्या होगा। यहाँ पर जैसे आपको मोमेंट गिवन रहेगा, टॉर्जन गिवन रहेगा, इसका ये फार्मूला यूज करके मुझेबानी आपको निकालना होगा। सर जैसे कि इसकी वैल्यू थ्री दे दिया, इसकी वैल्यू फोर दे दिया, तो मुझे मुझेबानी याद है इसका कितना हो जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ, चार चौक सोलह, फाइव आंसर आ गया इसका, कितना फाइव आ गया, बस यहाँ से और इसकी वैल्यू रख के तीन पाँच तीन आठ चार आंसर आ गया। इस तरीके से आपको सॉल्व करना, इतने मुझेबानी से आपको सॉल्व करना। और जब भी आप इनको पढ़ें, इनके बारे में थोड़ा सा जाने भी। तो इसके बाद मैं आपको अपने सब्जेक्ट में लेकर चलता हूँ। ये तो बस एक आ, अब जैसे स्ट्रक्चर में पहले आपको लेकर चलता हूँ। स्ट्रक्चर में जैसे ये वाला पोर्शन बहुत ज़्यादा, हाँ ये structure, structure analysis, structure analysis की बात किया जाए अगर तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिप्लोमा वाले बच्चे इसको नहीं पढ़ते, लेकिन हमको पढ़ना चाहिए, लेकिन पढ़ना चाहिए। ये क्या पॉइंट लोड क्या है मैं बता दूं यहाँ पर। जैसे ये एक लोड यहाँ पर ये लगा हुआ ए बी, इस तरीके से है, ये इस तरीके से। जब सेंटर में लगेगा तब दूसरा फार्मूला लगेगा, जब सेंटर के इधर उधर लगेगा तो ये फार्मूला आप लगा दीजिए। बेंडिंग मोमेंट क्या हो जाएगा फिक्स एंड का, डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई ट्वेल्व, ये यू डी एल का हो गया, ठीक ना। और यहाँ पर यू वी एल का डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई तीस, W M A B W L square by बीस। यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, इसका चार्ट भी, मतलब इसका डायग्राम भी आप बना सकते हैं। इसका जहाँ पर भी अगर आपके पास ये है ना, इसका डायग्राम भी बना दीजिएगा, इसका डायग्राम भी बना दीजिएगा। जैसे कि ये इस तरीके से, ये इस तरीके से होगा, तो यहाँ पर कितना लगेगा, यहाँ पर कितना लगेगा, दोनों जान लीजिएगा। यहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक ना। तो इसको भी आपको देख लेना है। और इसी तरीके के आपके फार्मूले होते हैं, ये आपको सारा कुछ जो भी पढ़ना है वो आपको सारा सारा मैं एक तरीका बता दे रहा हूँ कि किस तरीके से। जैसे ये वाला क्वेश्चन आता है फॉर एंड, मतलब दूर वाला एंड कैसा हिंज है, तो ट्रांसवर्स डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, ये भी आपको फार्मूला पूछ लिया जाता है। L square by three I and K की वैल्यू जस्ट अपोजिट हो जाएगा मैट्रिक्स से। आरसीसी पे आ जाते हैं। आरसीसी में जैसे कि यहाँ पर आपने ये फार्मूला देखा, ओके, यहाँ पर ये फार्मूला देखा, तो आप जहाँ पर आपके पास फार्मूला है तो साइड में अगर आपको नहीं आ रहा तो इस तरीके से बना लिए, एफ मीन आप इस तरीके से उसको निकाल लिए, वन पॉइंट सिक्स फाइव सिग्मा इस तरीके से आप निकाल लिए इसको, इस तरीके से आपको निकालना है। बात समझ गए, आ गई बात ना। और ये जो वैल्यू है इसको इस तरीके से निकाल सकते हैं आप लोग। एफ ई सी की वैल्यू क्या होगी, 500 root of the F C K, और एफ सी आर की वैल्यू क्या होगी, पॉइंट सेवन एफ सी के। यहाँ पर एफ सी के की वैल्यू गिवन रहेगी। यहाँ से भी फार्मूला गिवन हो सकता है। यहाँ से भी आपको पता है क्या स्ट्रेन निकालने के लिए क्या करेगा, आपको ई एस दे देगा, एफ वाई दे देगा। आपको मैं तो कहूँ कि आप यहीं पर आगे ही क्या कर सकते हैं, रफ फेज पे निकाल सकते हैं, या फिर ढाई सौ के लिए कितना होगा, चार सौ पंद्रह के लिए कितना होगा, और इस तरीके से फाइव हंड्रेड के लिए कितना होगा। इसके लिए आप निकाल कर याद कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम में हमारे पास इतना टाइम बचेगा नहीं। एम की वैल्यू जैसे यहाँ पर पूछ लिया जाता है, इसके यहाँ पर इसकी वैल्यू दे दिया, सिग्मा सी बी सी पूछ लेगा, इस तरीके से पूछ लेता है। जैसे कि यहाँ पर ये एल नॉट लिखा हुआ है, ये एल नॉट लिखा हुआ है, L naught by six plus B W plus six D F, T beam के लिए हुआ, एल बीम के लिए, दोनों में आपको एग्जाम में कंफ्यूजन होगी, दोनों का एग्जाम में आपका क्या होगा, कंफ्यूजन होगा। तो यहाँ पर कंफ्यूजन होगा तो आप सिंपल से समझ सकते हैं कि ये इसका हाफ हो जाता है। जैसे कि अगर मैं टी लिखता हूँ तो ये टू एल बना हुआ है क्या, टू एल बना हुआ है क्या, बिल्कुल सर ये टू एल बना हुआ, तो एक एल यहाँ लिख दिया गया, इसलिए इसका भी हाफ हो गया।
थिकनेस का भी हाफ हो गया, थिकनेस का भी हाफ हो गया। इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, कभी भी नहीं आपको भूलेगा, कभी भी आप के दिमाग से क्वेश्चन जाएगा ही नहीं। इसकी डायरेक्टली वैल्यू आप याद कर लीजिए, और ये तो अभी आएगा नहीं आपके एग्जाम में, ऑब्जेक्टिव की बात करूं अगर मैं, ठीक। और जैसे ये फार्मूला पूछ लिया जाता है, यहाँ पर एग्जामिनर कहाँ से आपको गुमराह करता है ये भी बता दूं आपको। मिनिमम टेंशन रेनफोर्समेंट के बारे में बताऊं, ये तो ऐसा ही रहेगा, वहाँ पर पॉइंट एट सेवन कर सकते हैं, या तो उसको ये भी कर सकते हैं point four by point eight seven F Y, वो ऑप्शन में भी डाल के आपको कंफ्यूज कर देंगे, आपको ऑप्शन में भी डाल के कंफ्यूज कर देंगे, लेकिन हमको कंफ्यूज होना ही नहीं, हमको क्या कंफ्यूज होना ही नहीं, हमको याद रखना है, हमको याद रखना है अपनी चीज़ों को। यहाँ पर कितना होगा, पॉइंट फाइव होगा, ठीक। इस तरीके से हमको पढ़ना है, ये बात याद कर लीजिएगा आप लोग, इस तरीके से हमको पढ़ना है। बीम के लिए चार परसेंट और ए एस सी कंप्रेस टेंशन के लिए और कंप्रेशन के लिए चार परसेंट ही होगा ग्रास के लिए। और यहाँ पर जैसे ये खूब आता है क्वेश्चन, एल बाई डी होगा, यहाँ पर एल बाई डी होगा, तो यहाँ पर आता है सेवन किसके लिए होगा, कैंटिलीवर के लिए होगा, बीस होगा, सिंपली सपोर्ट के लिए छब्बीस होगा, किसके लिए, कॉन्टिन्यूअस के लिए। लेकिन ये कब अलाउ होगा, जब आपका दस मीटर होगा। अब एग्जामिनर भी बहुत चालाक आदमी हो गया, एग्जामिनर दस मीटर का पूछेगा नहीं, एग्जामिनर दे दिया बारह मीटर का, तब क्या करोगे। अब जैसे कि एल बाई डी लिखा हुआ, बड़े ध्यान से सुनिएगा, अगर वो बारह मीटर का दे दिया तो आप साइड में कहीं लिख लीजिएगा, तो क्या हो जाएगा, आप क्या लिखेंगे, स्पैन बाई टेन इंटू, जैसे कैंटिलीवर के लिए ही तो सेवन कर दिया, क्या कर दिया हम, सेवन कर दिया, सॉरी ये उल्टा रिवर्स ऑर्डर पे होगा, ये क्या होगा, रिवर्स ऑर्डर पे होगा, नहीं तो नॉर्मली हमारा दस मीटर वाले के लिए तो यही फार्मूला लगेगा जो अभी लिखा लिखाया हूं, लेकिन जब आपका दस मीटर के ऊपर हो जाएगा कैंटिलीवर के लिए, जैसा मान लें यहाँ पर ये स्पैन हो गया, ठीक ना, स्पैन जितना भी हो, अब ये टेन और ये सात चेंज होगा, अगर कैंटिलीवर देगा तो ये होगा, सिंपली सपोर्ट देगा तो ये होगा, और कंटिन्यूअस देगा तो ये होगा। ये कब होगा, जब आपकी डिस्टेंस या स्पैन दस मीटर से ज़्यादा हो। तो यहाँ पर लिखा भी multiply multiply above value with ten by span, for simply support के लिए होगा, सभी बीम के लिए, कंटिन्यूअस के लिए होगा, कैंटिलीवर के लिए भी होगा, ठीक। और इसके बाद क्या होगा आपका, अब सुनिए, अब जैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ये वाला जो गलती वहां पर होनी थी ये वाले से कर सकते हैं आप, इन दोनों में आप ये शियर एनफोर्समेंट में आप यहाँ पर गलती कर सकते हैं। और आपको याद रखना होगा वर्टिकल के लिए कितना होगा, पॉइंट सेवन फाइव डी होगा, वर्टिकल के लिए आपका इतना होगा। तो सर इंक्लाइंड के लिए भी आपको पता होना चाहिए, इंक्लाइंड के लिए कितना होगा, डी होगा, केवल इंक्लाइंड के लिए डी होगा। तो इस तरीके की जो जो चीज़ें हैं यहाँ पर आप ऐड भी करते जाइएगा। जैसे यूपीआई में ये वाला क्वेश्चन आया हुआ था, यूपीआई में ये वाला क्वेश्चन आया हुआ था, कुछ नहीं करना था भाई, टी दिया था, यूवी दिया था, इक्विवेलेंट शियर फोर्स आपसे निकलवा लिया था, इक्विवेलेंट शियर फोर्स आपसे निकलवा लिया था। यही तो बात हो रही है। और एग्जाम में और ध्यान दीजिएगा, वहाँ पर डी की वैल्यू थोड़ा सा बढ़ा देगा, डी की वैल्यू जैसे कि डेप्थ एक हज़ार एम एम दे दिया जाए, then what is the value कितनी होगी भाई, इनमें से वर्टिकल स्टेप में ये थ्री हंड्रेड भी दोनों में जो कम होगा वो वैल्यू हम लेंगे, ठीक।
स्पेसिंग में, दोनों में जो कम वैल्यू होगी वो लेंगे, 300 या तो पॉइंट सेवन फाइव डी, और वर्टिकल इंक्लाइन के लिए कितना होगा, डी आपका आंसर आएगा। अच्छा, ये टू वे स्लैब के लिए होगा, एल बाई डी आपका 35 होगा, एफ ई चार सौ पंद्रह पॉइंट एट मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये आपका एल नॉट होगा, यहाँ पर एल नॉट होगा, एल होगा। ये सारा कुछ आप ध्यान दे दीजिएगा। यहाँ से तो क्वेश्चन आता है, यहाँ भी देता है, एल और बी दे देगा ना, तो उसके बाद भी पूछ लेता है आपसे एग्जाम में। तो यही तो सारी चीज़ें हैं। ये एक बहुत प्यारा क्वेश्चन बनता है यहाँ से, यहाँ से एल इफेक्टिव और बी, और तब आपसे पूछेगा सी आर कितना होगा, देन आपसे पूछेगा सी आर कितना होगा। ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना मेरे भाई, और इसी तरीके से आपको अपनी नोट्स में भी मेंशन करना। जैसे जियो टेक्निकल की बात कर लिया जाए, यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, आई पी आई, ठीक ना, C U equal to D sixty by D ten, C U equal to D, D sixty by D ten, C C equal to क्या होगा, D square thirty by D sixty into D ten. अब सी सी में कैसे याद रहेगा, सी सी डबल है तो स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा तो आपको भी याद रखना कि मिडिल वाले का हम स्क्वायर करते हैं, डी टेन, डी थर्टी और डी सिक्सटी, अगर हम इसका स्क्वायर कर देते हैं तो इन दोनों के मल्टीप्लाई के बराबर हो जाता है। ऐसे याद कर सकते हैं कि यहाँ पर डबल सी है तो यहाँ पर क्या लग जाएगा, आपका स्क्वायर लग जाएगा। इस तरीके से जैसे आईपी वाले में है आपका point seven three W L minus twenty, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि कहाँ पर यहाँ पर टेन होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इस तरीके से आपको पढ़ना है, इस तरीके से आपको ये सारे फार्मूले पढ़ने, ठीक। यहाँ पर भी आप कंफ्यूज होते हैं आईसी में कंसिस्टेंसी इंडेक्स, और यहाँ पर भी कंफ्यूज होते हैं। यहाँ पर क्या होगा, लिक्विड लिमिट होगा, माइनस डब्ल्यू होगा। यहाँ पर क्या होगा, लिक्विड लिमिट, जब लिक्विड, लिक्विड लिमिट निकालेंगे तो लिक्विड लिमिट नहीं रहेगा, W, W minus W P upon I P, और I P आपको पता है, ठीक है ना। और इस तरीके से जैसे आर डी रिलेटिव इंडेक्स में क्या होगा, E max minus E, E max minus E, E minimum, E minimum, इस तरीके से। और एक चीज़ पता है, जैसे एग्जामिनर, देखिए मैं बताऊं, जब आप फार्मूला पढ़ते हैं ना, अगर ये पूरा चार्ट आप पढ़ लेंगे तो आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट ही रिवाइज हो जाएगा। जैसे मैं अगर आपको बताऊं के वन और के टू में रिलेशन अगर आपसे बताया जाए तो टेन अल्फा एक दे देगा, के वन के टू दे देगा, या तो दोनों टेन अल्फा टेन बीटा बोल देगा और आपसे के टू पूछ लिया, क्या बोल दिया आपको, उससे के टू पूछ लिया। और जैसे परमेबिलिटी है आपकी मेरे दोस्त, परमेबिलिटी की जैसे मैं बात करता हूँ, परमेबिलिटी से पूछ लिया जाए डाया के कैसे होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, या तो आप ये भी देख लीजिए किसके प्रोपोर्शनल होगा, म्यू के क्या होगा, गामा डब्ल्यू के क्या होगा, इस तरीके से आप पढ़ सकते हैं, ठीक ना। और इसके बाद अगर बात किया जाए, ये तो सारा कुछ आपको पढ़ना नहीं है। और यहाँ पर हाँ, ये जो आप हॉरिजॉन्टल परमेबिलिटी वर्टिकल परमेबिलिटी के बारे में बताया गया, ठीक है ना। जैसे हॉरिजॉन्टल परमेबिलिटी तो आपसे पूछ लिया जाता है स्टेटमेंट वाले में, के हॉरिजॉन्टल और के वर्टिकल में कौन बड़ा है, आप ये भी बता सकते हैं। यहाँ पर वर्टिकल का भी फार्मूला आपको लिखा मिल जाएगा, ये लिखा हुआ है आपका वर्टिकल का भी फार्मूला आपको देखने को मिल गया, दोनों को आराम से पढ़ लीजिएगा, वैल्यू रखना जान लीजिएगा, वैल्यू रखना जान लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर ये, ये क्वेश्चन आता है, यही तो सबसे बड़ी कला भाई पढ़ने की, सबसे बड़ी कला। आपने देखा falling head permeability test, exam में फार्मूला नहीं पूछेगा, आपसे पूछेगा किसके लिए यूज किया जाता है। तो आप अगर आपके पास दिमाग है, थोड़ा सा टैलेंट है, तो आप पढ़ सकते हैं कैसे। एफ से क्या बन गया, फाइन एग्रीगेट के लिए, यहाँ सी है तो कोर्स एग्रीगेट के लिए, फाइन सैंड कोर्स सैंड के लिए, इस तरीके से समझ गए। अब आपको कभी नहीं भूलेगा, ठीक। और बैंसीज का पढ़ लीजिएगा आप लोग एक बार, आर बाई जेड होगा, आर बाई जेड होगा। बैंसीज में क्या पूछता है बताते हैं, बैंसीज में ओके, साइन फाई आपका हो गया कोहेसिव सॉइल के लिए। और यहाँ पर ये सारे फार्मूले जैसे इमीडिएट सेटलमेंट, ये भी ये गेट वोट में ज़्यादा पूछा जाता है। हाँ, ये सेटलमेंट के बारे में काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है, ये मतलब ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है यहाँ से। ये तो थोड़ा सा गलत है, गलत क्या एसपी यहाँ आ जाए और ये इस तरीके से ब्रेकेट बंद हो जाएगा, इस तरीके से इसका स्क्वायर हो गई। ओके, तो इस तरीके से आप इसको पढ़ सकते हैं। स्केम्पटन, जैसे स्केम्पटन पोर प्रेशर किसके लिए यूजफुल होता है, क्ले के लिए यूजफुल होता है, ठीक। इस तरीके से आपको पढ़ना मेरे दोस्त। आपको ये देखिए, आपको बताया था टेन वाले में कभी आप कंफ्यूज होंगे, यहाँ पर ये भी लिखा सीसी लिखा हुआ है, C C equal to point double zero nine W L minus ten for normally consolidated soil, और W L minus ten point seven कब होगा, पॉइंट जीरो जीरो सेवन कब होगा, जब ओवर कंसोलिडेशन होगा। लेकिन मैं इतना जानता हूँ ओवर कंसोलिडेशन का जल्दी नहीं पूछता वो, इसमें बहुत प्यारा क्वेश्चन पूछ लेता है। यही तो है, मतलब जब ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं तो हम कर नहीं पाते भाई, क्यों? क्योंकि हमको कॉन्सेप्ट क्लियर ही नहीं होता, कॉन्सेप्ट के साथ साथ फार्मूले नहीं क्लियर होते, यहीं से तो क्लियर होंगे। आपको ई नॉट इनिशियल और ई वन दे देगा, दोनों दे दिया, आपको एस दे देगा, बता देगा सेटलमेंट बता दीजिए। क्या बोलेगा आपसे, बेटा सेटलमेंट आप बता दीजिए, तो आप बता दीजिएगा सेटलमेंट। और एम वी आपका हो गया, परमिबिलिटी आप डायरेक्टली इससे फार्मूला निकाल सकते हैं। आपसे ये भी पूछ लेगा, डायरेक्टली यू दे देगा और यू की वैल्यू साठ से कम दे देगा, तो आपसे ये पूछ लेगा, ठीक। इस तरीके से आपके सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। आपको बस स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करना है। और ये मैं आप आज आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ, मैं आज आपको सिखा रहा हूँ कि पढ़ना किस तरीके से। अगर ये चार्ट आपके पास होगा तो करीब करीब चार सौ से पाँच सौ क्वेश्चन यहाँ पर आप कर सकते हो, चार सौ से पाँच सौ क्वेश्चन यहाँ पर आप कर सकते हो। ओके, चार सौ से पाँच सौ क्वेश्चन आप कर सकते हो। तो ये तो अभी आपका सॉइल चल रहा, ये जैसे क्विक सैंड कंडीशन लिखा हुआ, खूब इससे फार्मूला मिलता है, I C equal to G minus one, one plus E. तो क्विक सैंड कंडीशन कब अकर होती है, जब इंडेक्स की वैल्यू कितनी हो जाए, ग्रेटर देन 16 हो जाए। Quick sand condition is a type of sand, no, it is a condition. Quick sand condition जो है ना, ये सैंड की टाइप नहीं है, कंडीशन है ये। हाइड्रोलॉजी की बात कर लेते हैं, चलिए हाइड्रोलॉजी की बात कर लेते हैं। तो ये जैसे ईएससी में पूछा गया था कि tropical cyclone is a zone of low pressure with anti cyclone wind in the northern hemisphere, ठीक ना। और एंटी साइक्लोन में क्या हो जाएगा यहां पर नॉर्दर्न, ओके। तो यहां पर आप ये आपको एक मिनट एक मिनट में बता रहा हूं। अच्छा, ये ट्रॉपिकल साइक्लोन, ये anti cyclone cause the clockwise, okay. ये क्या होगा, ये क्लॉकवाइज होगा या एंटी क्लॉकवाइज होगा, इसमें आपको कंफ्यूजन होगी। यही पॉइंट तो आपको पकड़ना है, यही पॉइंट तो आपको देखना है, तो ही तो हम बोला कोई चीज मिस हो रही है हमसे, ठीक। अब जैसे कि यहाँ पर आपसे ये एवरेज वाला एक पूछ लेता है, ये एवरेज वाला पूछ लेता है आपसे, और आपका ये थी आइसोहेटलर से पूछ लेता, आइसोहेटलर मेथड से पूछ लेता, फिर इससे नहीं पूछता, ठीक ना। और अच्छा, जैसे यहाँ पर पूछ लेता है आपसे कि इवापोरेशन को कम करने के लिए क्या यूज करते हो, सिटाइल अल्कोहल यूज करते हो, या तो उसके ऊपर कोई आप यूज लगा दीजिए, कोई पॉलीथीन से ढक दीजिए। तो और बताओ कैसा लग रहा, समझ में आ रही चीज़ें? इसको मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा आप लोगों के लिए, समझ गए। इसको मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा, आप वहां से भी इसको ले सकते हैं। और ऐप कम्युनिटी पोस्ट पे भी इसको मैं शेयर कर दूंगा, जितने लोग ऐप डाउनलोड किए हुए हैं ना वहाँ पर तो और क्लियरली मिल जाएगा आपको, तुरंत के तुरंत मिल जाएगा। हज़ार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है इवापोट्रांसपायरेशन कैन बी मेजर किससे, लेसीमीटर से, हज़ार बार पूछा गया आपका, ठीक ना। अब जैसे फार्मूला नहीं पूछा जाता, बस ये पूछ लिया था हार्टन इक्वेशन किसके लिए यूज किया जाता है, ये पूछ लिया जाता है, okay. W index phi index से न्यूमेरिकल आपको करवा ही दिया हूँ, और आप खुद समझदार हैं, जैसे रिस्क आपसे पूछ लेगा, इससे क्वेश्चन करवाया हुआ। और एक बहुत ही बेहतरीन तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है रिस्क से, at least occurrence in one times, ठीक ना, कम से कम एक बार होने की प्रायिकता कितनी होती है, ये वाला क्वेश्चन हजार बार आया और उसका आंसर आता है छत्तीस परसेंट। कितना आता है, छत्तीस परसेंट आंसर आता है, क्योंकि मैं कम से कम पचास क्वेश्चन करवा चुका हूँ। यहाँ से एक प्यारा क्वेश्चन बनता है, this is a porosity, this is a porosity, ठीक ना। तो रिटेंशन हो गया, यील्ड हो गया, पोरोसिटी हो गई। यहाँ से आपका डायरेक्टली दो वैल्यू दे देगा, आपसे रिटेंशन पूछ लेगा। इस तरीके से भाई आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा। हाइड्रोलॉजी के बाद अब चलते हैं आपका फ्लूइड मैकेनिक्स। फ्लूइड मैकेनिक्स तो आर के सर इरिगेशन, इरिगेशन में बात किया जाए तो यहाँ पर जैसे सार की वैल्यू, अब आपके पास अगर ये फार्मूला चार्ट होगा सार की वैल्यू पूरा लिख लीजिए, कहाँ से कहाँ तक लाई करता है, ठीक। और डेल्टा ड्यूटी खूब पढ़े होंगे यहाँ पर, ओके, डेल्टा ड्यूटी खूब पढ़े होंगे। जैसे भी आपका कन्वे, आपका एप्लीकेशन, स्टोरेज, अब इसके लिए आपको बहुत बेहतरीन सा फार्मूला मतलब ट्रिक बताया था, ठीक। ये आपका क्या है, ये आपका फील्ड हो गया, ये आपका फील्ड हो गया। पानी यहाँ से यहाँ तक जो जाता है उसको क्या बोलते हो, कन्वे बोलते हो। क्या बोलते हो, कन्वे बोलते हो। कन्वे मतलब ले जाना। और यहाँ आने के बाद जो इस स्टोर रूम में सबमिट जमा होता है उसको क्या बोल देते हो आप लोग, उसको एप्लीकेशन बोल देते हो। खेतों पर आ गए, यहाँ पर पानी जितना आया और इस खेत में जितना आया, ठीक ना। इसके बाद पहले से कितना स्टोर था और आप अभी कितना स्टोर किया, स्टोरेज कहलाता। क्या कहलाता, स्टोरेज कहलाता है आपका। और मैं फिर से बता दूं, मैं आज आपको पढ़ा नहीं रहा हूं, बस आपको सिखा रहा हूं कि आपको पढ़ना किस तरीके से। बहुत प्यारा क्वेश्चन यहाँ से आता है, मुझे बानी सॉल्व करने वाला यहाँ से क्वेश्चन आता है ये वाले फार्मूले से, देख लीजिएगा एक बार, ओके। और इसके बाद कटर फार्मूला तो हमारे नहीं आएगा। हाँ, ये जो पांच फार्मूले दिए हैं लेसी साहब, तो लेसी साहब तो भाई महान थे, महान साइंटिस्ट थे। एक से दो क्वेश्चन टकरा जाएंगे आपको। यहाँ पर डिस्चार्ज दे देगा, एफ की वैल्यू दे देगा, निकलवा लेगा। हाँ, मेंस के पेपर में आ जाता, प्री के पेपर में डायरेक्टली क्यू और एफ रखवा के वन बाई सिक्स में रखवा देगा। यहाँ पर वो पेरीमीटर जैसे हंड्रेड दे दिया, बोल देगा पेरीमीटर कितना है, हंड्रेड दे दिया, भाई सिंपल सी बात है, सैंतालीस दशमलव पाँच हो जाएगा पेरीमीटर, जिसकी यूनिट क्या होगी, मीटर होगी। इस तरीके से एग्जामिनर ना भाई बहुत बुद्धिमान है, बहुत बुद्धिमान आदमी उसको मैं मानता हूँ। अब यहाँ पर जैसे होगा कि ट्रायंगुलर सेक्शन, लाइन के लिए ट्रायंगुलर सेक्शन आप यूज करते हो, ठीक बात है। और जो बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे यहाँ पर ये, ये वाला फार्मूला कहाँ यूज होता है, ये वाला थिकनेस निकालने के लिए। ये थिकनेस कितनी होगी, 99% बच्चे ये बात ही नहीं समझ पाते क्या है। आईएएस में पूछा गया क्वेश्चन है, JE में भी पूछा गया है, AE में भी पूछा गया है, ओके। तो ये बात आप समझ लीजिएगा, फ्लोर की थिकनेस कितनी होनी चाहिए उसके एच और जी पर डिपेंड करता है। तो इस तरीके से आपका नॉन मॉडुलर कौन कौन से होंगे, ठीक, और सेमी मॉडुलर कौन से होंगे, और रिजिड मॉडुलर कौन कौन से होंगे। फ्लेक्सिबिलिटी आपको बता दिया था मैं, सेंसिटिविटी क्या होती है, फ्लेक्सिबिलिटी क्या होती है, डिस्चार्ज आपका जो चेंज हो रहा है इन दोनों का डिस्चार्ज, फ्लेक्सिबिलिटी क्या होती है, देखिए फ्लेक्सिबिलिटी ये होती है कि आपके नहर का जितना पानी आया हो और यहाँ पर जितना पानी आया हो, इसके रेशियो क्या बोलते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी बोलते हैं, इस तरीके से बोलते हैं, ठीक है ना। और प्रोपोर्शनलिटी पूछा जाता है, प्रोपोर्शनलिटी किसको बोलते हैं, जब फ्लेक्सिबिलिटी की वैल्यू वन हो जाए, फ्लेक्सिबिलिटी की वैल्यू क्या हो जाए, वन हो जाए। इस तरीके की चीज़ें आपको पढ़ना है। सेटिंग क्या होता है, ठीक, सेंसिटिविटी लिखा हुआ है। यहाँ पर जो डिस्चार्ज है डेप्थ के टर्म में रिप्रेजेंट किया गया, किसके, डेप्थ के टर्म में रिप्रेजेंट किया गया।
एक्वाडक्ट से एक क्वेश्चन आपको मिलेगा, साइफन एक्वाडक्ट, एक्वाडक्ट से आपको एक क्वेश्चन मिल जाएगा आपके एग्जाम में। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, हाइट कितनी हो जाएगी, या तो ट्रायंगुलर चैनल की विड्थ कितनी हो जाएगी। यही तो सारा कुछ है भाई, ऐसे ही तो आपको पढ़ना है, ऐसे ही तो पढ़ना है। ये बी हो गया, एच हो गया, सी की वैल्यू मुझे पता है 99% केसेस में क्या होती है, जीरो आपसे होती है। एस सी आपको दे देगा, आप बी आई एच आपसे निकलवा लेगा, बी आई एच आपसे क्या करेगा, एग्जामिनर निकलवा लेगा। देखो इतना कायदे से क्वेश्चन करना है हमको। ये फार्मूला ना यार, पता नहीं कैसे आप याद करेंगे, लेकिन याद जरूर कर लीजिएगा। मुझे नहीं पता कि आप याद कैसे करेंगे, लेकिन याद जरूर कर लीजिएगा। मैंने इसको ए में देखा, मैंने इसको JE में देखा, क्योंकि ऐसी वैल्यू ही है, याद ही ना हो पाएगी। एग्जामिनर तो वही चीज़ पूछता ना यार जहाँ पर कंफ्यूजन होता है। आप सिंपल से पूछिए, टेस्ट तो यहाँ भी लिया जा सकता है, A B C D E F करके टेस्ट तो यहाँ भी लिया जा सकता है, लेकिन हम यहाँ टेस्ट नहीं लेते। क्यों? हमको पता है कि हम वो ऐसी चीज़ें पूछते हैं जो थोड़ा सा बच्चे भूलें, बच्चे उसको भूलें। ओके, और एकदम आसान चीज़ें तो नहीं पूछी जाती। Environment engineering, okay, environment engineering में जैसे यहाँ पर होता है कि अरिथमेटिक इंक्रीज मेथड कहाँ यूज किया जाता है। अब यही तो सबसे बड़ी ब्यूटी है कि यहाँ पर साइड में लिख लीजिए ना, इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग कहाँ यूज किया जाता है। क्या करना है आपको, साइड में लिख लेना है कि इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग कहाँ यूज किया जाता है, किसके लिए ज़रूरी होता है, इंक्रीमेंटल कहाँ यूज किया जाता है, कार्बोनेट हार्डनेस क्या होता है, नॉन कार्बोनेट हार्डनेस क्या होता है। जैसे यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन दे देता है एक लाइन का, सी ए प्लस की आपकी वैल्यू दे दिया, लेटेस्ट सपोज यहाँ पर ऐसे ही क्वेश्चन आता है, चालीस आ जाएगा और एम जी आपका कितना हो गया, चौबीस हो जाएगा। टोटल हार्डनेस आप पूछ पूछ लीजिए। और ये वाला नहीं इंक्लूड किया उसने, स्पेसिफिक नहीं किया, बीस दून चालीस, पचास दूना सौ आ जाएगा यहाँ से, प्लस बारह दून चौबीस, पचास दूना सौ, हार्डनेस दो सौ। इतने आसान आसान क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन कब आसान लगेंगे, जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। कब आसान लगेंगे, जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। समझ में आ रही होंगी सारी चीज़ें, यही दो का पढ़ लीजिए। अमोनिया नाइट्रोजन, ऑर्गेनिक नाइट्रोजन को क्या बोला जाता है, ये लिखा हुआ है। और इसके बाद टर्बिडिटी क्या होगी, पीएच वैल्यू कितनी होगी, कलर क्या होगा, हैजन यूनिट क्या होगी, टीडीएस कितना एक्सेप्टेबल लिमिट है, क्लोराइड का कितना, हर बार हर एग्जाम में पूछा जाता है। सल्फेट कितना होगा, नाइट्रेट कितना होगा, जैसे पूछ लिया जाता है नाइट्रेट 45 होता है। और यही नाइट्रेट से क्या होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम। और आपको पता है ब्लू बेबी सिंड्रोम कैसे होगा, ओके, अब इसके बाद क्या होगा, टोटल हार्डनेस कितना होता है, मैग्नीशियम कितना होता है, कैल्शियम कितना होता है, जिंक कितना होता है, क्लोरीन कितना होता है, टॉक्सिक सब्सटेंस कौन से होते हैं, cadmium, cyanide, lead, mercury, nickel, arsenic, chromium, ठीक ना, ई कोली बी कोली क्या होता है, ठीक, ये सारा कुछ आपको पढ़ना भाई, ये सारा कुछ आपको पढ़ना। अब सुनिएगा, यहाँ पर जैसे आपसे एग्जाम में पूछ लेता सेटलिंग वेलोसिटी किसके प्रोपोर्शनल होता है, सेटलिंग वेलोसिटी, सेटलिंग वेलोसिटी किसके प्रोपोर्शनल होता है, पहले ऑप्शन में देगा settling velocity is directly proportional to dia, पहले ऑप्शन में देगा, लेकिन एग्जामिनर बहुत ही बुद्धिमान आदमी है, लेकिन लास्ट ऑप्शन में दे देगा settling velocity directly proportional to square of dia of the particle. क्या square of dia of the particle. उसने पहले तो दे दिया, जैसे पहले हाँ यार बिल्कुल डाया मतलब डाया पार्टिकल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, हमने मान भी लिया, लेकिन बहुत बुद्धिमान आदमी है, नीचे वाली लाइन में आंसर लिखा रहता है और 90% लोग ये गलती करते हैं। मैं भी गलती किया हूँ, गलती से ही सीखा हूँ भाई, ऐसे नहीं सीखा हूँ, गलती से ही सीखा हूँ मैं, मैं भी, ठीक। यहाँ पर जैसे इसका फार्मूला पूछ लेता है, इसका फार्मूला पूछ लेता है आपका एलम का, एल्यूमिनियम सल्फेट, इसका फार्मूला पूछ लेता है हमसे। मैं बार बार आपको बता दूं, मैं आज आपको केवल पढ़ने का तरीका बता रहा हूं। Quick lime required in softening किसके लिए, कार्बोनेट हार्डनेस के लिए। इसका फार्मूला ये तो नहीं पढ़ना, ये तो मतलब बहुत कम ही जगह पे आएगा, और ये भी आपको बढ़िया पढ़ा दिया। देखिए जैसे कि यहाँ पर आपसे यहाँ से फार्मूला पूछा जा सकता है, ठीक है ना, यहाँ से आपके फार्मूला क्वेश्चन पूछा जाएगा इस तरीके से। ये तो सारा कुछ पढ़ ही चुके होंगे आप लोग, बीओडी सीओडी ये सारा कुछ पढ़ चुके होंगे। स्लज वॉल्यूम इंडेक्स आपसे पूछा जाता है। टाइमिंग कितनी होती है, तीस मिनट होती है। कितना होती है, तीस मिनट होती है। ओके, और इससे इसकी यूनिट आपको याद रखना है। क्या याद रखना है आपको, यूनिट आपको याद रखना है, यूनिट आपको याद रखना, एम एम पर ग्राम। यूनिट क्या है आपके, एम एम पर ग्राम। अब जैसे यहाँ पर एक रिवर वाला क्वेश्चन आता है, एक रिवर थी, इसका डिस्चार्ज कुछ रहा होगा, डीओ कुछ रहा होगा, बीओडी कुछ रहा होगा, इस तरीके से टेम्परेचर कुछ रहा होगा, और हमने यहाँ पर एक इंडस्ट्री से क्या मिला दिया, यहाँ पर सीवेज मिला दिया। क्या मिला दिया, सीवेज मिला दिया। तो सीवेज जब आप मिला देंगे तो इस सीवेज का भी कुछ डिस्चार्ज रहा होगा, एस लिख देता हूँ, उसका भी कुछ डिजॉल्व ऑक्सीजन रहा होगा सीवेज का, बीओडी भी कुछ रहा होगा, और ये भी रहा होगा। तो इसके बाद दोनों का मिक्स कितना हो जाएगा, जब दोनों मिल जाते हैं तो मेरा भाई मिक्स वाला बता देना है आप। मिक्स में आपका डीओ भी पूछ लेता है, बीओडी भी मिक्स पूछ लेता है, टेम्परेचर मिक्स भी पूछ लेता है। तीन तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन बनते हैं, तीनों तरीके आपको आने चाहिए मेरे भाई, तीनों तरीके आपको आने चाहिए, ठीक। यही तो सबसे बढ़िया आपको पढ़ना है, यही तो सबसे अच्छे से आपको इसी तरीके से पढ़ना है। प्राइमरी पॉल्यूशन कौन से होते हैं, सेकेंडरी पॉल्यूशन कौन से होते हैं, पैन का फुल फॉर्म बता दीजिए। जब आपका E L R is less than L R होगा तब क्या होगा, और जब आपका E L R is greater than L R होगा तब क्या होगा। ये सारी चीज़ें आपको याद होना चाहिए, ओके, ये सारी चीज़ें आपको याद होना चाहिए। ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में चलने के पहले आज ये सेशन मैं आप लोगों के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि 26 जनवरी है, आज ऑफिस बंद रहेगी, तो मैं नहीं चाहता हूँ कि भाई आपका टाइम बर्बाद जाए, ठीक है। आज हम नई चीज़ सीखेंगे, आज 26 जनवरी तो नई चीज़ सीखेंगे। आप देख लीजिए कि किस तरीके से पढ़ना है। अगर यही आपका फार्मूला चार्ट अगर आपको प्रोवाइड करा दिया जाए तो पता क्या करेंगे आप, इसी में कम से कम टारगेट रखिएगा पेंसिल से 800 से 900 चीज़ें इसमें और भी ऐड करनी, और भी ऐड करनी जो आप कॉन्सेप्ट पढ़ें, आप कहीं से पढ़ें वो डजेंट मैटर। ये चीज़ें सारा कुछ क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा। जैसे यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि 26 जनवरी है और 26 जनवरी में बहुत ऐसे बच्चे हैं ना जो अपने आप को सोचते हैं कि सर नया मतलब हमारे लिए तो नई ऊर्जा है, तो करना क्या है हमको, तो करना क्या है हमको ये भी बता दीजिए। करना ये है अभी आपको, करना अभी आपको है कि अभी अगर आप इनरोल करना चाहते हैं तो 26 जनवरी के उपलब्ध में Engineers Adda आपको कुछ गिफ्ट प्रोवाइड करवा रहा है। गिफ्ट क्या है आप लोगों के लिए, जैसे ही अभी आप यहाँ पर ऑल कोर्सेज में जाएंगे, अड्डा 24/7 आप सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद ऑल कोर्सेज में जाएंगे, AE JE सेगमेंट में जाएंगे, AE JE में यहाँ चेक कर लीजिएगा सिविल है कि नहीं। अगर यहाँ सिविल है और अगर मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल भी है तो आप भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पर सिविल चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर हमारा संगम बैच स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पर भी डबल वैलिडिटी है, लाइव और रिकॉर्डेड आपको मिलेगा। और आपको यहाँ पर ये जैसे महापैक आप परचेस करेंगे ना तो यहाँ पर आपको लाइव क्लासेस मिलेगा, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा, ई बुक मिलेगा, वीडियो मिल जाएगा, सारा कुछ मिल जाएगा यहाँ पर आपको, ठीक, सारा कुछ मिल जाएगा। और अगर यहाँ पर अभी आपको बत्तीस सौ तिहत्तर रुपये का दिख रहा, अगर आप मेरे गाइडेंस में पढ़ना चाहते हैं फर्स्ट थिंग, और मैक्सिमम डिस्काउंट भी चाहिए अगर आपको, इससे ज़्यादा डिस्काउंट तो किसी कूपन कोड में नहीं होगा। आपके भाई का कूपन कोड है वाई फाइव सेवन नाइन, और जैसे इसको अप्लाई करोगे ना उनतीस सौ छिहत्तर रुपये का होगा। और याद रखिएगा ये वाई फाइव सेवन नाइन लगाने के बाद उनतीस सौ छिहत्तर रुपये का मिलेगा। यहाँ पर वैलिडिटी भी आपकी डबल हो जाएगी, वैलिडिटी भी आपकी कितने साल की हो जाएगी, दो साल की हो जाएगी, ठीक ना। वैलिडिटी भी आपकी कितने की हो जाएगी, दो साल की हो जाएगी, ये बात याद रखिएगा। और इसमें संगम बैच भी मिल जाएगा आपका, यहाँ पर आरआरबी भी आपका तैयार हो जाएगा, एसएससी भी तैयार हो जाएगा, P triple S B JE और अदर एग्जाम जो कि बीपीएससी आने वाला है, यूपी, यूपी ट्रिपल एस सी आने वाला है, सारे एग्जाम यहाँ पर आपके कवर हो जाएंगे।
तो सारे एग्जाम क्या हो जाएंगे आपके, कवर हो जाएंगे। तो मैं फार्मूले चार्ट पे था, फिर आज आ जाते हैं। आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा, नहीं कल से फिर मुझे नहीं लगता कि इसमें रहेगा भी ऑफर कि नहीं रहेगा। यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं कि कंफर्ट कंडीशन के लिए ये क्या होगा आपका, और सुपर एलिवेशन का ये आपका फार्मूला हो गया। एक्स्ट्रा वाइडनिंग आपको ये फार्मूला आपका हो गया। एन एल स्क्वायर बाई, ये फार्मूला गलत लिखा हुआ इस तरीके से, N L square by two R, N L square by two R, ठीक। वो एल नीचे चला आया है, कोई बात नहीं, इतना समझदार हैं हम लोग। प्लेन और रोलिंग के लिए आपसे पूछा जाता है तो कितना होगा आपका, two point seven, two point seven V square by R. Examiner पता है कैसे कंफ्यूज करता है कि लेंथ ऑफ ट्रांजिशन करो for plain area is 2.7 V square by R, then find out rolling terrain के लिए कितना होगा। उसने पहले से बता दिया है क्वेश्चन में और इसके बाद पूछ लिया रोलिंग टेरेन का, तो बच्चे यार कंफ्यूज हैं, अच्छा ये नहीं यार ये वाला होगा, क्या होगा, ये वाला नहीं आपका ये वाला होगा। इस तरीके से होता है मेरे दोस्त, इस तरीके से चीज़ें क्लियर होती हैं, ठीक। और इसके बाद शिफ्ट वाला तो कई बार पूछता है, S equal to S equal to L square by twenty four R के, शिफ्ट वाला आपसे पूछता है। शिफ्ट वाला पूछने के बाद कर्व रेजिस्टेंस, यार ये कर्व रेजिस्टेंस क्या होता है कि ये, ये कर्व रेजिस्टेंस होता है, ठीक ना, ये कितना होगा। ग्रेड कंपनसेशन क्या होता है, जैसे हम अपनी गाड़ी किसी ढाल पे ऊपर चढ़ाते हैं ना, तो जैसे हम अपनी गाड़ी ऊपर चढ़ाते हैं तो क्या होता है, हमारी गाड़ी आवाज़ करने लगती है, भों भों करने लगती है, तो मतलब उस पर ज़्यादा एनर्जी चाहिए, उसको ज़्यादा एनर्जी चाहिए भाई। अब अगर कहीं पर बैलगाड़ी लेकर मैं चला गया चढ़ान पे, भाई बहुत दौड़ा के तो चढ़ाया लेकिन आगे कंट्रोल नहीं कर पाया, नीचे गिर जाएगी। तो ग्रेड कंपेंसेशन, अगर अभी स्लोप इतना था हमने इतना कर दिया, ये जो स्लोप कम किए ना, ये जो स्लोप कम किए, this is a grade compensation. इसी को क्या बोलते हैं हम, ग्रेड कंपेंसेशन बोलते हैं, याद रखिएगा, ग्रेड कंपेंसेशन बोला जाता है। और यहाँ पर जैसे कि आपका सबमिट करो फॉर ओ एच डी के लिए, यहाँ पर एच और इसकी वैल्यू पूछ लिया जाता है, आ, इन दोनों की क्या पूछ लिया जाता है, वैल्यू पूछ लिया जाता है, इन दोनों की वैल्यू पूछ लिया जाता है। और इसके बाद बात किया जाए आपका, अच्छा यहाँ पर, यहाँ पर एच की वैल्यू पॉइंट सेवन फाइव है और अल्फा की वैल्यू वन है। तो यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि जब आपका व्हीकल होता है ना भाई, जब आपका व्हीकल होता है, जब आपका व्हीकल होता है, इसकी जो हाइट होती है नीचे से पॉइंट सेवन फाइव होती है। और आपने देखा होगा अपर और डिपर लाइट, ये जैसे दोनों गाड़ियों की लाइट है, ये लाइट है, ये कितने एंगल ऊपर जा सकता है, कितने एंगल नीचे जा सकता है। आपका आंसर होगा 45, निहायत ही गलत आंसर है। ये जो एंगल होगा 1 डिग्री ऊपर होगा, 1 डिग्री नीचे होगा, याद रखिएगा। पूछा हुआ क्वेश्चन है भाई, आईएएस में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये।
ये आपके आईएएस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक। थोड़ा सा और फास्ट चलते हैं हम लोग, ये आप पढ़ लीजिएगा। ये वाले फार्मूला से आपसे पूछ लिया था फ्लैकिनेस इंडेक्स के बारे में, इलोंगेटेड इंडेक्स के बारे में, ये सारा कुछ बता दिया हूँ। एंगुलरिटी नंबर कहाँ से कहाँ तक होती है ये आपको पता होना चाहिए, जीरो से ग्यारह। जैसे जैसे जीरो से ग्यारह की तरफ हम नंबर बढ़ते जाते हैं एंगुलरिटी नंबर बढ़ती जाती है। इस तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक। ये सारा कुछ आपको पढ़ा दिया गया है, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो नहीं पढ़ाया गया है आपको। जैसे यहाँ से एक क्वेश्चन बनता K one A one K two A two से बनता, मतलब ये है यहाँ पर कि कोई तीन चीज़ दिया रहेगा, एक चीज़ आपसे पूछ लेगा। हाईवे का क्वेश्चन है, जाकर देख लीजिएगा एक बार। रिजिडिटी फैक्टर क्या होता है, इसके लिए क्या वैल्यू यूज करते हैं, फिर से यहाँ पर ये सारी चीज़ें नहीं पता। जब तक आप ये नहीं जानोगे कि आपको पढ़ना क्या है, कुछ नहीं हो सकता। खूब प्यारा क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से, खूब प्यारा क्वेश्चन पूछा जाता है। एयरपोर्ट का है, एयरपोर्ट का खूब प्यारा क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये भी पूछ लिया जाता है आपसे, एलिवेशन करेक्शन ये तीन हज़ार मीटर होगा, ये तीन हज़ार मीटर होगा, ठीक ना। तो कितना होगा, सेवन परसेंट होगा, ये नहीं थ्री हंड्रेड ही होगा। ओके, स्टैंडर्ड टेम्परेचर आप उसको छोड़िए। जैसे यहाँ पर भी ये वाला भी खूब पूछा गया, डिग्री वाला कहानी। वर्साइन आप करो भी पूछा जाता है, C square equal to eight R के। इक्विलिब्रियम कैंट भी आपसे पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है, इक्विलिब्रियम कैंट भी आपसे पूछा जाता है, ठीक। ये सारी चीज़ें आपको इसी तरीके से पढ़ना है। स्टील स्ट्रक्चर, आप स्टील स्ट्रक्चर की अगर बात किया जाए तो स्टील स्ट्रक्चर मैं अभी यहाँ पर इसमें सही से नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि इसमें थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम है। स्टील के बाद कौन सा सब्जेक्ट आ रहा है, सारे सब्जेक्ट के ऐसे फार्मूले आप खुद से बना सकते हैं। जब आप कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं ना भाई, सारे फार्मूले आप खुद से ही ऐसे बना सकते हैं, खुद से ऐसे बना सकते हैं। कितना है स्टील स्ट्रक्चर, लास्ट में आपको स्टील स्ट्रक्चर बताऊंगा मैं, लेकिन स्टील स्ट्रक्चर तो खत्म ही होने का नाम ही नहीं ले रहा। खूब लिखे हैं स्टील स्ट्रक्चर में।
एक मिनट, स्टील स्ट्रक्चर सर्वेइंग की जैसे बात कर लेते हैं, ठीक है ना, सर्वेइंग की बात कर लेते हैं। एक फीट में कितना मीटर होता है, एक माइल में, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक यार्ड में कितने फीट होते हैं, ओके, यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, यहाँ से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। एक माइल में कितने गंटर चेन होते हैं भी आपको बताना होगा आपको, और 20 मीटर वाले में कितना प्लस माइनस होगा, और 30 मीटर वाले में कितना होगा। और यहाँ पर आपसे इंजीनियर चैन की लेंथ पूछी जाती है, मीटर चैन की लेंथ पूछी जाती है, गंटर चैन, रेवेन्यू चैन, ये सारा कुछ आपसे पूछा जाता है। ओके, ऑप्टिकल स्क्वायर कहाँ यूज किया जाता है ये भी पूछा जाता है, करेक्ट बेयरिंग भी पूछी जाती है, प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट स्क्वायर, ये फार्मूला डायरेक्टली ई एन किसके प्रोपोर्शनल होता है इसके पूछ लेता है। ई बाई एन भी होता है एक जगह, ई बाई रूट एन कहाँ पर यूज किया जाता है ये आपको आना चाहिए। और इसके बाद, इसके बाद आपका यहाँ से पूछा जाता है, इनके रेशियो पूछे जाते हैं, इनके आपसे रेशियो पूछे जाते हैं, बिल्डिंग के लिए कितना होगा, टाउन प्लानिंग के लिए कितना होगा, लोकेशन मैप के लिए कितना होगा, सारा कुछ पूछा जाता है आपका। ओके, तो मैं फिर से बता दूं, मैं आज आपको पढ़ने का तरीका सिखा रहा हूं कि किस तरीके से आपको पढ़ना है। यहाँ पर जैसे ये पूछ लिया जाता है C equal to F plus D, C equal to F plus D. F क्या है आपका फोकल लेंथ है, और एस क्या है स्टाफ इंटरसेप्ट है, आई क्या है आपका स्टेडिया इंटरवल है। तो याद रखिएगा यहाँ पर ये के की वैल्यू पूछा जाता है, सी की वैल्यू पूछी जाती है। ओके, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन, एक क्वेश्चन तो यहाँ से फिक्स है, एक क्वेश्चन यहाँ से फिक्स है कि correction for curvature, correction for slope, ठीक, और दोनों का कंबाइंड करेक्शन कितना होगा, ये सारा कुछ। और यहाँ पर एक क्वेश्चन ये वाला भी आता है, ये जैसे कि नाव पे आप जा रहे थे, पानी समुद्र में था, तो यहाँ पर एक गलती करने के चांसेस ये होते हैं, उसका टू टाइम करना पड़ता है। जैसे यहाँ पर आपने वैल्यू निकाला तो इसको टू टाइम करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? टू टाइम करना पड़ता है, ठीक, क्या करना पड़ता है? टू टाइम करना पड़ता है, याद रखिएगा। तो ये जैसे दिया गया है curvature correction, refraction correction, combined correction, इनकी वैल्यू भी याद रख लीजिएगा, क्योंकि डायरेक्टली और लेवल ट्यूब में जो आप वो मेज़र, अ, लेवलिंग करने वाला है ना भाई, उसकी सेंसिटिविटी किस किस पे डिपेंड करती है, कैसे इंक्रीज किया जाता है, ये भी यहाँ पर बाकायदे लिखा हुआ है। ये फार्मूला से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, ये फार्मूला से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं। ओके, और इसके बाद क्या, इसके बाद फिनिश। अब बारी है स्टील की। अब किसकी बारी है? स्टील की। तो स्टील में मैं आपको कुछ बता देता हूँ कि स्टील में जैसे कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। स्टील की अगर बात किया जाए तो आपको फिक्स इन मोमेंट में कितना यहाँ पर प्लास्टिक मोमेंट लगेगा ये आप दिखा सकते हैं, क्योंकि हमारे सिलेबस में है नहीं, एसएससी सिलेबस में ये वाले वैल्यू आप हमारे एसएससी सिलेबस में है नहीं, लेकिन पूछता है, लेकिन एग्जामिनर पूछता है आपसे यहाँ पर, लेकिन पूछता है आपसे, तो ये टेबल जरूर एक बार पढ़ लीजिएगा। और अगर कहीं पर कोई मिसप्रिंट हो गया हो, कोई भी चीज़ अगर गलत हो गई हो तो उसको प्लीज़ करेक्ट कर लीजिएगा, समझ गए, उसको प्लीज़ एक बार आप क्या कर लीजिएगा, करेक्ट कर लीजिएगा। ओके, जैसे यहाँ से एक क्वेश्चन पूछ लेता है वो, यहाँ से एक क्वेश्चन पूछ लेता है, यहाँ से आजकल तो क्वेश्चन पूछने लगा है, यहाँ से ये one plus one by F. Okay, जैसे ये कितना होता है रेक्टेंगुलर के लिए 1.5, तो आप निकाल सकते हैं कितना रेशियो होगा, कितना रेशियो होगा, इस तरीके से आपको पूछता है। Design of the wind velocity, यहाँ पर पी जेड इक्वल टू क्या हो जाएगा, point six V Z square, V Z square, okay, V Z square. तो इस तरीके से आपके सारे क्वेश्चन, जैसे यहाँ से ये वाला क्वेश्चन पूछ लेता 750 माइनस ट्वेंटी ब्रैकेट में थीटा माइनस टेन डिग्री, जब 10 से बड़ा होगा तो अलाउ होगा, 10 से बड़ा होगा तो अलाउ होगा। और सुन लीजिएगा 400 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और अगली बात यह है कि हो सकता है एग्जामिनर जब आपसे पूछे 400 साढ़े चार सौ के ऊपर हो जाए, 400 के ऊपर हो जाए, तब भी ऐसा चल जाएगा, ठीक, तब भी आपका हो जाएगा। ये देखिए सारा कुछ लिखा हुआ है, ये सारा कुछ आपको एक बार पढ़ना पड़ेगा। ये फार्मूला डायरेक्टली पूछ लेता है, T equal to P by two कर देगा या T equal to two P plus R by two कर देगा, इस तरीके से छेड़खानी करेगा, इस तरीके से छेड़खानी करेगा। इकोनॉमिकल स्पेसिंग ऑफ ट्रस की वैल्यू कितना होगा, एल बाई थ्री से L by five, L by three से एल बाई फाइव होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए भाई कि आता किस तरीके से एग्जाम में आपका, आता किस तरीके से आपके एग्जाम में। ओके, तो ये सारा कुछ, जैसे यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, सिंगल लेसिंग के लिए L by forty, double lacing के लिए एल बाई सिक्सटी, थिकनेस कितनी होनी चाहिए। यही तो है। अब आप एग्जाम में कंफ्यूज होंगे कि सर कहाँ पर फोर्टी होगा, कहाँ पर सिक्सटी होगा। भाई आप प्रैक्टिस करिए और अपने दिमाग से ट्रिक बनाइए और इसको पढ़िए, ठीक। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं यार, बाकी तो आप खुद ही ज्ञानी आदमी हैं यार, क्या करना है, बाकी तो आप खुद ही ज्ञानी आदमी, करना क्या है आपको। क्यों मेरे दोस्त, चीज़ें समझ में आई, किस तरीके से पढ़ना है ये तो आप सीख गए होंगे। क्यों, पढ़ने का तरीका केवल आज मैं आपको बताया हूँ कि किस तरीके से पढ़ना है मेरे दोस्त, आप बस वैसे ही आपको पढ़ना है और कुछ भी नहीं करना। ओके, तो यहाँ पर ये तो सीख गए आप लोग। अब इसी तरीका ये फार्मूला मैं चार्ट आपको ग्रुप में भेज दूंगा, जितने लोग भी ऐप को डाउनलोड किए होंगे उनके पास पहुंच जाएगा। और ये भी याद करिएगा, जैसे इसको आप प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा, इसी पे नहीं, या तो आई पैड हो या नोट बुक हो, नोट पैड हो, तो वहाँ पर आप क्या करिएगा, नोट कर लीजिएगा एक्स्ट्रा चीज़ें जो भी और आपको समझ में आती हैं आपके अकॉर्डिंग। इस तरीके के चार पांच फार्मूले चार्ट बड़े बड़े बनवाइए और टांग दीजिए घर के सामने, घर के सामने नहीं कमरे पे, आपको चीज़ें समझ में आने लगेंगी। और अगली कहानी बताऊं कि भाई ये जो हमारा संगम बैच है, ये जो हमारा संगम बैच है, मैं इसलिए बार बार बता रहा हूँ भाई कि अभी आप उस स्टेज में जहाँ पर आप सबसे ज़्यादा गलती करते हैं, पता होना चाहिए। आप उस स्टेज में जहाँ पर आप सबसे ज़्यादा गलती कर रहे हैं, और यही गलती से निकालना ही हमारा काम है कि मतलब ये आपकी मर्जी, अगर आप और कहीं पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए, सिलेक्शन आपको लेना है। अगर महापैक अगर आपको लेना है तो महापैक में आपका संगम बैच भी इनरोल मिल जाएगा, उसके अंदर ही मिल जाएगा 2090 का। इस वजह से, क्योंकि ये कोड इस वजह से बताया जाता है भाई, बहुत ऐसे बच्चे रहते हैं ना जैसे 8000 दिया ना 8000 में ले लेते हैं, बाद में भी फ़ोन करते हैं कि अरे सर बता दीजिए वो तो हमने 8000 में परचेज़ कर लिया, तो भाई फिर वो रिटर्निंग भाई कोई देता है क्या, ऐसा कहीं होता है क्या? तो इस वजह से पहले से हम आपको जागरूक कर रहे हैं कि आपको करना क्या। ओके, तो इसी के साथ मैं अलविदा चाहता हूँ और जय हिंद करना चाहूँगा आपसे। आई होप आपको सेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा और आप वीडियो पूरी देखिएगा, और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर एक बार सेशन को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे फिर मंडे को, ऐसे ही प्यार बनाए रखिए और अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि क्या आपकी राय है। गणतंत्र दिवस है, आप गणतंत्र दिवस है, आप मनाइए आप उसको बहुत धूमधाम से। Okay, bye bye and love you and salute है आप सभी लोगों को। ऐसे ही मेहनत करते रहिए जिस तरीके से इस बार हमारे अचीवर टॉक पे 8वीं रैंक, 13वीं रैंक, 20वीं रैंक लेकर आए हैं। मैं चाहता हूं कि इस बार आप में से कोई हो जो पहली रैंक लेकर आए, आप में से वो कोई ऐसा स्टूडेंट हो जो पहली रैंक लेकर आए, तब मुझे बहुत खुशी होगी भाई। Okay, bye bye and love you, जय हिंद।